नमस्कार, मैं अशोक विश्वकर्मा, Hindi Parakh में आपका स्वागत है। आज का विषय है निर्मल वर्मा द्वारा रचित कहानी परिंदे। परिंदे एक बहुत लंबी कहानी है जिसके तथ्यों को एक वीडियो में समेट पाना संभव नहीं है, इसलिए इसके तीन पार्ट हैं। इस पार्ट वन में आप पढ़ेंगे परिंदे कहानी का पात्र परिचय और सारांश। पार्ट टू में आप पढ़ेंगे एटी प्लस वन लाइनर महत्वपूर्ण तथ्य और निर्मल वर्मा की जीवनी और पार्ट थ्री वीडियो में आप पढ़ेंगे परिंदे कहानी की समीक्षा और महत्वपूर्ण संवाद। परिंदे का शेष दो पार्ट आज ही अपलोड कर दिए जाएंगे। ये तीनों वीडियो आपके परीक्षा के लिए अति महत्वपूर्ण है। तो आइए जानते हैं कहानी परिंदे को। डॉक्टर नामवर सिंह ने परिंदे कहानी को हिंदी की नई कहानी की पहली रचना माना है। परिंदे कहानी का प्रकाशन 1960 ईस्वी में हुआ है। कहीं कहीं उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी की भी चर्चा है। यह कहानी राजेंद्र यादव द्वारा संपादित एक दुनिया समांतर में संकलित है। एक दुनिया समांतर नई कहानियों का सबसे लोकप्रिय संग्रह है। नई कहानी में आदर्श को एक तरफ अलग कर यथार्थवाद को केंद्र में रखकर नई कहानी लिखी गई। आज़ादी के बाद किस तरह से मध्यम वर्ग के सपने टूटते हैं, रिश्ते मतलब पर आधारित हो जाते हैं, नई कहानी के विषय हैं। इसमें 22 लेखकों की कहानियाँ छपी है एक दुनिया समांतर में। निर्मल वर्मा की कहानी माया दर्पण पर फिल्म बन चुकी है। माया दर्पण फिल्म को उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला था। इसके बाद जानते हैं परिंदे कहानी का पात्र परिचय। जैसे परिंदे अजनबी शहरों में, देशों में भटकते हैं, उस भटकन की त्रासदी को आधुनिक मनुष्य की विडंबना का प्रतीक बनाकर प्रस्तुत करने की कोशिश कहानीकार निर्मल वर्मा ने की है। इस कहानी में Latika, mister Hubert, doctor Mukherjee, miss Wood परिंदे की तरह उस कुमाऊं पहाड़ी के छोटे से हिल स्टेशन पर रोजी रोटी की तलाश में कॉन्वेंट स्कूल में आते हैं, मगर सभी पात्र अपने आप को अकेले, अजनबी और अनजान समझते हैं। इस कहानी में परिंदे एक प्रतीक के रूप में आया है। तो सबसे पहले जानते हैं लतिका के बारे में। लतिका परिंदे कहानी का केंद्रीय पात्र है और वह शिक्षिका है और छात्रावास की वार्डन भी है। मेजर गिरीश नेगी लतिका का प्रेमी जो कुमाऊं रेजिमेंट में मेजर था, कश्मीर के युद्ध में मारा गया मेजर गिरीश नेगी। इस कहानी का तीसरा पात्र है डॉक्टर मुखर्जी। वे बर्मा से आए हुए हैं। बर्मा से आते हुए रास्ते में उनकी पत्नी की मृत्यु हो गई थी। कॉन्वेंट स्कूल में हाइजीन फिजियोलॉजी के शिक्षक हैं।
वे प्राइवेट प्रैक्टिस भी करते हैं। उन्हें फिलासोफाइज करने की आदत थी। मिस्टर ह्यूबर्ट स्कूल में संगीत शिक्षक पियानो बजाते हैं, लतिका से प्रेम करते हैं। वे भावुक याचना से भरा प्रेम पत्र भी लिख चुके हैं लतिका को। इस कहानी का पांचवा पात्र है प्रिंसिपल मिस वुड। पोपला मुंह, आंखों के नीचे झूलती हुई मांस की थैलियां, बात बात पर चिढ़ना, कर्कश आवाज में चीखना, सब उन्हें ओल्ड मेड कहते हैं। छठा पात्र है करीमुद्दीन। हॉस्टल का नौकर है, मिलिट्री में अर्दली रह चुका था, वह आलसी भी था। सुधा हॉस्टल की सबसे लोकप्रिय लड़की। हेमंती सुधा के रूप में उसके गाने का प्रोग्राम था। नवा पात्र है जूली, हॉस्टल की लड़की जो कुमाऊं रेजिमेंट के किसी अफसर से प्रेम करती है, जिसका प्रेम पत्र लतिका के हाथ में लग जाता है। दसवां और अंतिम पात्र है फादर एलमंड, जो चैपल यानी छोटा गिरजाघर, चैपल का अर्थ है छोटा गिरजाघर का पादरी है फादर एलमंड। इसके बाद जानते हैं परिंदे कहानी का सारांश। कहानी की नायिका लतिका है, जो कहानी का केंद्र बिंदु है। वह कुमाऊं के कॉन्वेंट स्कूल में शिक्षिका और वार्डन है। मिस्टर ह्यूबर्ट और डॉक्टर मुखर्जी उस स्कूल के शिक्षक हैं और उस कॉन्वेंट स्कूल के प्रिंसिपल हैं मिस वुड। कहानी में उस वक्त का जिक्र है जब सर्दी की छुट्टियां होने वाली है। अब हॉस्टल खाली होने का समय आ गया है। पिछले दो तीन वर्षों से लतिका सर्दी की छुट्टी में हॉस्टल में ही रहती है और डॉक्टर मुखर्जी भी छुट्टियों में कहीं नहीं जाते। लतिका का कुछ साल पहले कुमाऊं रेजिमेंट के मेजर गिरीश नेगी से प्रेम हुआ था। युद्ध के कारण गिरीश को कश्मीर जाना पड़ा। उसके बाद गिरीश नेगी लौट कर नहीं आ सका, उसकी मृत्यु हो जाती है। लेकिन लतिका गिरीश को भूल नहीं पाती। लतिका का प्रणय पुष्प असमय ही कुम्हला जाता है। छुट्टियों में वह भी घर जाना चाहती है, लेकिन वहाँ से न जा पाने के लिए वह विवश है। छात्रावास में रुकना उसकी मजबूरी है, उसकी विवशता है। गिरीश नेगी के यादों की टीस के साथ वह जी रही है। लेकिन छात्राओं ने जब उससे पूछा, मैडम छुट्टियों में आप क्या घर नहीं जा रही हैं, तब वह अपने तनाव को छुपाते हुए बनावटी मुस्कान के साथ कहती है, अभी कुछ पक्का नहीं है, I love the snowfall. वह मेजर गिरीश के संग बीते हुए पल को अपना साथी बनाकर कॉन्वेंट स्कूल में नौकरी करते हुए दिन व्यतीत करती है लतिका। मिस्टर ह्यूबर्ट ने एक बार लतिका के पास प्रेम पत्र लिखा था। लतिका को ह्यूबर्ट के इस बचकाने हरकत पर हंसी आई, पर अंदर ही अंदर वह प्रसन्न होती है कि अब भी उसके अंदर आकर्षण है। लतिका के अचेतन मन में भी ह्यूबर्ट के प्रति सहानुभूति और आकर्षण है।
डॉक्टर मुखर्जी बर्मा से भारत आए हुए हैं। वे भी अकेलेपन के शिकार हैं। जापान द्वारा बर्मा पर अटैक के कारण डॉक्टर मुखर्जी को भारत आना पड़ा। रास्ते में उनकी पत्नी की मृत्यु हो जाती है। वह स्कूल के प्रिंसिपल मिस वुड से कहते हैं, यहाँ आया कुछ दिनों के लिए, फिर मुद्दत हो गई और टिका रहा। जब कभी जी उबेगा कहीं चलता जाऊंगा। जड़ें कहीं नहीं जमती तो पीछे भी कुछ नहीं छूट जाता। परिंदे प्रतीक है जीवन से प्रेम के, वर्तमान से लगाव के। ये उष्मा की तलाश में अपने मुल्कों को छोड़कर अनजान देशों की ओर उड़ जाते हैं। हॉस्टल की एक छात्रा जूली के प्रेम पर लतिका की प्रतिक्रिया भी इस बदलाव की ओर इशारा करती है। जूली रेजिमेंट के किसी ऑफिसर से प्रेम करती है। उसका प्रेम पत्र लतिका पकड़ लेती है, लेकिन लतिका जूली को सजा देने के बदले वह प्रेम पत्र चुपचाप उसके तकिए के नीचे रख देती है। शायद लतिका अतीत के मोहपाश से मुक्त होकर ह्यूबर्ट के प्रणय निवेदन को, प्रेम निवेदन को स्वीकार करना चाहती है। परिंदे पहले की प्रेम कहानियों से बिल्कुल अलग जमीन पर रची गई है। यहाँ पर एक ओर जहाँ खोए हुए प्रेम की तड़प है तो दूसरी ओर उस प्रेम से मुक्त होने की छटपटाहट भी। यदि वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों को सोशल मीडिया पर शेयर करना ना भूलें। यदि आपके मन में कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम आपकी सहायता करने की पूरी कोशिश करेंगे। Hindi Parakh को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुंच सके। वीडियो को लाइक करें। हम आपकी उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। अगले वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे परिंदे का पार्ट टू, जिसमें 80 प्लस वन लाइनर तथ्य हैं। नमस्कार।